जारकन के बहाडियों और जंगलों में जन्मा एक ऐसा महानाया जिसने अगने साहस और संखर्श से बेटिक शासं को चुनाव दे दिए हम बात करने हैं विर्सा मुड़ा जिन्हें उनके अन्याईयों ने धर्ती आपात्मर्वान विर्सा मुड़ा के दूप में पूज़ा विर्सा मुड़ा का चंग पंगड़ा नाउंदर अठारा से पिछ तक दूप शार खंड दे खूदी जिले के अंगली हाटू जाम में पूज़ा विर्सा का बच्पन घेर बड़िया चराते बासुरी बजाते और इस थानिये अध्रा में नास्ते गाते भीता था उनकी परवरिश मुठ्य रूट से बोबंदा के आस्तास्किर जंगरों में पिर्सा का बच्पन बेहत खरीबी अस्तंखश में पिता था बच्पन में विर्सा ने अतीप में हुए मुणडा विद्रोह की कहानिया सुन लेजी उन्होंने कई बाद समुदाय के साधारों को विद्रोह का आफ़ान करते देखा था बिर्सा के समुदाय के लोग ऐसे स्वड़ियुक की बात किया करते से जब मुणडा लोग बीखों के उपीडल से पुखे थे साधारों का कहना था कि एक बात पिर उनके समुदाय के परमपरादत अधिकार बहा हो जाएंगे बेखों को वो लिवासियों का पर शच्च माते थे और अपनी जमीन की लड़ाई यानि की मुद्ब की लड़ाई के लिए लड़ देते इन वीर गाताओं ने लोगों को अपना सामरा चुपाने के लिए प्रेदिया दिर्सा ने अपने आसपास के अन्याय को देखा और महसूस किया छोटी सी ही उम्र में उन्होंने देखा कि कैसे उनके समुदाय को विदेशिक ताकतें अपने लाव के लिए शूशित कर रही हैं उनके जीमन की परिस्थितियां कखिन थे लेकिन यही संघर्ष उन्हें आगे चल कर एक बड़े आंदोलन का नेद्वित्म करने की पेड़ना देता है यह बहुत समय था जब बिटिश शासंग का प्रभाव तेजी से पढ़ रहा था और आदिवासी समुदायों को अपनी ही भूमी और अधिकारों से मंचिक किया दार था दीडे धेरे बिटिश मिशनरियों ने आदिवासी समाच में अपने धर्म का तचार शुव किया था बिर्षा ने मिशनरी स्कूल में दाखने डालिया जहां उन्होंने पढ़ाई के साथ साथ धर्म के विभिन पहलों को समझा बिर्षा का पईवार उन्हें जन्द के पहले ही इसाई धर्म सुईकार बच चुका था 1886 से 1890 तन बिर्षा चाइबासा के जर्मन मिशनरी स्कूल में पढ़े लिए बाग में मिशनरियों से मुंड़क सरदावों का संबंद विच्छेथ होने के बाद बिर्षा का मिशनरियों के व्रती विचार बदला और वे मुंड़क सरदावों के साथ उनके आंदोलन में शामिल हो गए बिर्षा के परिवार में भी जर्मन मिशन धर्म स्यापकर रोमन कैथोलिक धर्म सुईकार चलिया फिर 1899 में बिर्षा का परिवार बंद गाव आ गया जहां बिर्षा को वैशन धर्म गुरू आनंद पांडे का स्तानित मिला बेवैशन धर्म के तरीव रहे उन्होंने जनेव धरन किया गोकशी पर प्रसीबंद लगवाया और शुददा बस्दया पर जोर देने लगे 1895 तक बिर्षा को लोग एक मसीह की तरह देखने लगे थी तूर दरा से लोग उनके पास अपनी समस्याओं के निदान के लिए आने लगे थी इस्थानिये लोग बिर्षा को ठल्कियाबा थे और नीशोर के दूर के रूप में मानने लगे थी उन्होंने एक नया थर्म शुरू किया जो पिर्षाइब निकलाएबा थी जन्यवाद बोर्षा